हेई गाइज वालकम बैक तो दे मिस्टर व्यास और फाइनली आज हम स्टार्ट करने वाले हैं फिप्टीन दीज ब्लॉगिंग सीरीज वर्डप्रेस बिगिनर टू एडवांस यहां दोस्तों आपको थम दल से समझ में आ गया होगा एग्जेक्टली हम क्या शुरुआत करने वाले हैं बहुत सा लोग के डिमांड स्टी बहुत सा लोग बहुत लोग बहुत लॉग टाम से मैचेज कर रहे तो मैंने सोचा कि चलिए हम शुरुआत करते हैं वर्डप्रेस बिगिनर टू एडवांस के सीरीज जहां पर अगर आप जीरो अगर आपको ब्लॉगिंग का ज कौन कौन से टॉपिक है कौन कौन से डे के अंदर कौन सा वीडियो हम डिसकस करेंगे सारे चीज़े मैं आज इस वीडियो के अंदर आपसे एक्स्प्लेइन करने वाला हूं अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं ब्लॉगिंग के सीरीज के साथ जुड़ना चाहते हैं ब्लॉगिंग सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि जो मैं टॉपिक आपको यहां पर दिखाने व कौन-कौन से टॉपिक्स हैं लेट्स के स्टाइट अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा नहीं किया हो तो अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए तकि आने वाले 15 वीडियो जी हां इस ब्लॉगिंग सीरीज के अंदर मैं 15 वीडियो के बारे में डिसक्स करूँगा एक-एक वीडियो के अंदर क्या-क्या टॉपिक्स होगा यह साड़ी चीजिए मैं अज वीडियो के अंदर बताने वाला हूं अगर आप चाहते हैं कि आपको उन वीडियो सीरीज का एक और एवर्य टॉपिक अगर आपको on time मिल जाए on time आप उसको देख सकें तो गाइस च चीज के लिए यूज में आता है और किस लिए आपको किस से शिरुवात करने चाहिए यह बेसिक और वीडियो होगा ताकि अगर आप बिगिनर हैं जिसको कुछ भी नहीं पता है तो इसको इस वीडियो सा एडिया मिल जाएगा कि exactly यह है क्या सेकंड पार्ट होगा वह होग करना है और कैसे आपको डॉमेन को बाय करना है और इसके बाद इनको इंटर लिंक कैसे करना है नेम सर्वर को कैसे चेंज करना है यह सारी चीज़े हम डिसकस करेंगे वीडियो नंबर 3 जो कि एकदम बेसिक होगा ताकि आप एक बार वेबसाइट बनाना स्टार्ट कर सकें इसके बाद होगा जो होस्टिंग आपने परचेस किये उस पर वर्डप्रेस का इंस्टॉलेशन कैसे आपको करना है साथी साथ वर्डप्रेस के बेसिक फंक्शन का ओवर्वीव कि कौन सी चीज का क्या मतलब है क्या मतलब है क्या सेटिंग्स होती है क्या क्या चीज़े होत या paid plugins आपको mandatory आपकी wordpress के site में use करना है जिसके through आपकी site को performance increase हो जाएगा security increase हो जाएगी और आपके SEOs भी अच्छा हो जाएगा और बहुत सारे features इसके through हम solve करेंगे तो यह important part होगा every plugin के बारे में detail में बताऊँगा install करके हम बताएगे so guys यह part होगा number 5 इसके बाद होगा number 6 आपको कौनसी theme purchase करनी है या कौनसी free theme यूज़ करनी है कौनसी best themes और किस themes को किस तरीके सापको install करना है premium themes कौनसी होती है, free themes कौनसी होती है, अच्छी theme कौनसी है यह सारा चीज़े हम discuss करेंगे इस video के अंदर इसके बाद होगा number 7 जो आपको screen पर दिख रहा है basically यहाँ पर होगा आपकी site का customization आपकी website का look एक बाद theme इंस्टॉल करने के बाद आपको footer कैसे लगाना है header कैसे लगाना है, sidebar कैसे लगाना है किस तरीके से images एड़ करना एक तरीके सबकी site का proper look define किया जाएगा इस वाले video के अंदर इसके बाद आता है number 8 अभी आपकी site तयार है guys तो अभी यहाँ पे एक चोड़ास हम discuss करेंगे वो होता है कि post क्या होते है, pages क्या होते है एक बाद site define होगी तो हम एक dummy सा post publish करेंगे साते साथ dummy से pages उन pages को आपकी site में कैसे include करना है कौन से pages mandatory है ताकि आपको AdSense का approval मिल जाए ताकि आपकी site authorize हो जाए तो यह होगा number 8 इसके बाद होगा number 9 जहाँ पे मैं basic cover भी दूँगा SEO क्या होता है search engine optimization क्या है कितने type के SEOs होते है कौन सा issues आपको करना चीए और कौन सा नहीं करना चीए यह करने के बाद जो हमारा important part आएगा वो होगा importance of keyword keyword क्या होते हैं कितने type के होते हैं और keyword research के tools कौन-कौन से free tools होंगे कौन-कौन से paid tools होंगे कौन-सा tool आपको use करना है और क्या क्या होता है यह सारा चीज all about importance of keyword के बारे में discuss करेंगे इसके बाद जो number 11 वीडियो होगा यह होगा कि आपको keyword research कैसे करना है कौन कौन से techniques है किस तरह के साथ को keyword research करना है यह सारे चीज़े कैसे आप low difficulty का keyword, high CPC का keyword कैसे आप free tool और paid tool के तो find out कर सकते हैं keyword research का basic overview मैं इस वीडियो के अंदर दूँगा video number 11 इसके बाद है video number 12 यहाँ पे हम लिखने वाले आपके हाथ में keyword है आपकी site और प्रॉपरली बन चुकी है तो अभी बारे आती है हम एक SEO friendly post लिखेंगे जहाँ पे जो आपने keyword निकाला है उस keyword को उस post में कैसे target करना है मतलब कि best SEO friendly post आपको कैसे लिखना है यह सारे वीडियो जहाँ आपका पोस्ट तयार हो चुका है अभी आपको publish करना है कैसे publish करना है कैसे tagline side करनी है कैसे description ads करना है किस तरह के से इस publish के होब वीडियो को automatically आपको twitter है या facebook है इसके बार आपके post को publish होने के बाद में आपको कौनसी डारेक्टरी कैसे web डारेक्टरी के अंदर इसको submit करना है यह सारे चीजे मैं आपको एक इस वीडियो के तरूप detail में explain करूँगा इसके बाद होगा number 14 जहाँ पे हम Google के various tools के बारे में बात करेंगे Google Webmaster क्या है Google Analytics क्या है Google AdSense क्या है और Google Page Twitter क्या है और कैसे आपकी sidecoins अब से link करना है कैसे AdSense Approval के लिए भेजना है यह सारे चीजे हम discuss करेंगे video number 14 So guys जो finally video होगा 15 वो basically off page SEO का part होगा जहाँ पे हम discuss करेंगे backlinks क्या है Types of backlinks किस सरीके backlinks होती है और साथ ही साथ कैसे आप backlinks create कर सकते है Through commenting, through guest posts, through high row Through broken link building यह सारे चीजे में in videos के अंदर discuss करूँगा और सबसे important guys यह 15 videos अगर आपने देख लिए और यह videos में upload करूँगा मेभी आज एक video कल एक दिन छोड़ के परसो एक video Similarly हम एक मन्त के अंदर एक 15 वीडियो सारे के सारे में upload करूँगा और इसके तुरू आपकी सारी blocking start to end तक, beginner to advance तक में cover करूँगा and I hope कि इस तरीके का video शायद ही किसी ने बनाया होगा, जहाँ पर इतने varieties of topic को इक cover कर रहा होगा guys यहाँ पर एक overview मिलेगा, अगर आप really में blogging सीखना चाता है really में earning करना चाता है और आपको यहाँ पर मैं हर चीज, हर potential चीज को यहाँ पर discuss करूँगा guys एक और important चीज वो यहाँ पर है कि मैं इसको लेकर के एक basic cover view वाला वीडियो रहेगा जहाँ पर mostly चीजे covered की जाएगी जहाँ पर अगर आपको कुछ भी नहीं आ रहा हो तो अभी बहुत कुछ आ जाएगा अगर आप यह series start to end तक देखेंगे लेकिन मैं UDMEP course बना रहा हूँ guys वो थोड़ा जादा professional course होगा उसमें in-depth knowledge होगा वो course paid होगा तो मैं आपको अभी recommend नहीं करता हूँ this is all about this 15 days vlogging series and I hope कि शायद ही किसे ने यसी कोई series बनाई होगी और बनाई भी होगी तो मुझे नहीं लगता है कि उतना best बना पाया होगा जितना मैं आपे देने के try कर रहा हूँ so guys इसे के साथ में मैंने बहुत सारे पुराने videos upload किया जिसको शायद आप लोग देख नहीं पा रहे है तो जब मैं एक-एक topic को discuss करूँगा तो वो सारे videos भी आपको refer करूँगा ताकि आप उस topic क्योंकि मैं एक बार में एक-एक दो-दो घंटे का video नहीं बना सकता तो around 20 minute और 30 minute का एक video अगर मैं बनाता हूँ तो आपको वो videos refer कर दूँगा जो अलड़ी मैंने बना के रखे हैं इसे backlinks क्या होता है उसके पूरी series बना के रखे हैं keyword research के पूरी series बना के रखे हैं तो एक overview दिया जाएगा इसके बाद में इसके अलग अलग एक playlist इन 15 topics के अलग से playlist बना हूँगा मैं और वो playlist आप जाकर के देखेंगे तो आपके जो बाकी बचा हूँगा doubts detail में clear हो जाएगे So guys, this is all about this 15 days blogging series जिसका आप long term से अवेट कर रहे हैं अगर आपको ये video सही लगा हो अगर आप ready है, अगर blogging series के लिए तो मुझे comment करके बताइए और आप बताएगे कितना excited है इसको ले करके ताकि मैं जल से जल इस पर वीडियोज बनाना चालो करूँ So guys, अगर आप हमारे इस channel पर नए है और रियली में blogging सीखना चाहता है या आने वाले वीडियोज की latest update instantly जानना चाहता है तो जैनल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए और comment करके बताइए कि आपको यहां का content कैसा लग रहा है So guys, आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक लिए वीडियो के अंदर blogging series part 1 के अंदर जहाँ पे हम video number 1 को discuss करेंगे लेकिन आज इतना ही फिर मिलेंगे एक लिए वीडियो के अंदर तब तक के लिए जै हिंग जै बारत